हेलो फ्रेंड्स, सभी को नमस्कार। आज हम सॉल्व करने वाले हैं 26 मार्च 2023 को राजस्थान में आयोजित सेट परीक्षा का Geography paper. पेपर बहुत ही सिंपल आया था। ज़्यादातर क्वेश्चंस प्रीवियस ईयर जो से, सेट और नेट में पूछे गए थे उनसे ही पूछे गए थे। तो हम शुरू करते हैं। इक्यावनवा सवाल था जो एटमॉस्फेरिक कंपोजिशन से संबंधित था। तो इसमें एक तरफ गैसें दी हुई थी और दूसरी तरफ उनके परसेंटेज दिए हुए थे, तो बहुत ही सिंपल था। इसमें नाइट्रोजन गैस है तो नाइट्रोजन गैस को मैच करना है 78.1% से, और आर्गन को मैच करना है 0.93% से, और ऑक्सीजन को मैच करना है 20.9% से, और कार्बन डाइऑक्साइड को मैच करना है 0.03% से। तो हमारा जो राइट आंसर होगा वो होगा सी। अगला सवाल था, विश्व मानचित्र पर अक्षांश और देशांतर को सबसे पहले किसने चित्रित किया था? तो जो चार विद्वान दे रखे हैं उनमें से जो सबसे पहले किया है वो टॉलमी ने किया था, तो राइट आंसर होगा बी। अगला सवाल था त्रेपनवा। त्रेपनवे में पूछा गया था कि जो भूमध्य रेखा से ध्रुवों तक जो प्रेशर बेल्ट है और इसके अलावा जो विंड्स है उनको सही क्रम में जमाना था। तो इसमें सबसे पहले ट्रेड विंड्स होगी, ट्रेड विंड्स के बाद सब ट्रॉपिकल हाई आता है, सब ट्रॉपिकल हाई के बाद में पछुआ पवन यानी कि वेस्टर्ली आती है, और उसके बाद में ध्रुवीय पूर्वाई यानी कि पोलर ईस्टर्ली आती है। तो राइट आंसर होगा ए। अगला सवाल था चौपनवा। चौपनवे में जो इरोजनल फीचर्स का जो सेट है वो हमें फाइंड आउट करना था, जो अपरदनात्मक लक्षणों वाला जो भू आकृतियों वाला समूह है वो फाइंड आउट करना था। तो इसमें से जो बी ऑप्शन है उसमें वी शेप वैली है वो नदी के इरोजन से बनती है, और यारडांग है वो विंड इरोजन से बनता है, गॉर्ज है, गॉर्ज भी नदी के इरोजन से बनता है, और इसी प्रकार सिंक हॉल है जो कि ग्राउंड वाटर से, ग्राउंड वाटर के इरोजन से बनता है। तो हमारा राइट आंसर होगा बी। और अगर दूसरे ऑप्शंस देखें तो स्टैगलेगमाइट्स है वो डिपोजिशन से बन रहा है ए में, और सी की बात करें तो बीचेज है वो डिपोजिशन से बनते हैं, डी की बात करें तो फ्लड प्लेन है वो डिपोजिशन से बनते हैं। अगला सवाल है पचपनवा। पचपन में पूछा गया था कि halocline is the zone where, तो जो हेलोक्लाइन होती है उसमें क्या होता है, रैपिड चेंज होता है सलाइनिटी में। तो जो हमारा राइट आंसर होगा B, dramatic change in salinity occurs over a small change in depth of ocean, जो कि 300 मीटर से 1000 मीटर में जो सलाइनिटी एकदम रैपिडली चेंज होती है। तो राइट आंसर हो गया बी। अगला सवाल है छप्पनवा। छप्पनवे में पूछा गया है जो कोपेन ने बी एस एच दिया है तो ये किसको इंगित करता है? तो जो एच स्मॉल वाला है उससे हॉट डेजर्ट होता है, तो हॉट डेजर्ट है तो दो ऑप्शन गए, जो उष्णकटिबंधीय वर्ड आ गया। अब आ गया है कि जो एस बड़ा वर्ड है वो किसको है, वो स्टेपी को इंगित करता है। तो हमारा राइट आंसर हो गया ट्रॉपिकल स्टेपी क्लाइमेट। अगला सवाल है सत्तावनवा। सत्तावन में पूछा गया है कि वेक्टर और रास्टर डेटा किस प्रणाली में यूज किए जाते हैं। तो जियोग्राफिकल इंफॉर्मेशन सिस्टम होता है, उसमें वेक्टर डेटा और रास्टर डेटा दोनों यूज किए जाते हैं। वेक्टर डेटा जो पॉइंट लाइन पॉलीगन में होते हैं और रास्टर डेटा पिक्सल में होते हैं। अगला सवाल है अट्ठावनवा। अट्ठावनवें में चार थ्योरियां दी गई थी जो अर्बन मॉर्फोलॉजी से संबंधित है और सामने जियोग्राफर के नाम दिए गए थे। तो मल्टीपल न्यूक्लियाई थ्योरी हैरिस और उलमैन की है, कॉन्सेंट्रिक जोन थ्योरी सभी को पता है बर्गेस की है, एक्सप्लोटेटिव जो मॉडल है, शोषणात्मक मॉडल है, वो दिया गया था विलियम बुंगे द्वारा, और सेक्टर थ्योरी दी गई थी होमर होएट द्वारा। तो जो हमारा राइट आंसर हो गया अट्ठावनवें का बी। अगला सवाल है उनसाठवां। उनसाठवें में पूछा गया है कि कुछ फैक्टर्स की वजह से ऊंचाई के साथ तापमान में क्या हो जाती है, वृद्धि। तो ये परिघटना किस नाम से, किस रूप में जानी जाएगी? तो हम ऊंचाई में बढ़ते हैं तो क्या होता है, टेम्परेचर में कमी आती है। तो ये तो नॉर्मल बात है, यानी कि नॉर्मल लैप्स रेट है। परंतु अगर इसमें वृद्धि हो रही है, इसका मतलब क्या हो रहा है, टेम्परेचर का इन्वर्जन हो रहा है, तापमान का व्युत्क्रमण हो रहा है। तो हमारा राइट आंसर होगा बी, इन्वर्जन ऑफ टेम्परेचर या तापीय व्युत्क्रमण। अगला सवाल है साठवां। साठवें में पूछा गया है I T C Z किसके लिए स्टैंड करता है या इसका तात्पर्य क्या है? तो इसका सीधा सा फुल फॉर्म है इंटर ट्रॉपिकल कन्वर्जेंस जोन। अगला सवाल है इकसठवां। इकसठवें में पूछा गया अलूवियल फैन, जलोढ़ पंख। जलोढ़ पंख कहाँ बनते हैं, कौन से रीजन में बनते हैं? तो वो बनते हैं फुट हिल्स पे, गिरिपाद पे। जैसे ही नदी उतरती है पर्वतों से तो फुट हिल्स पर क्या बनते हैं, एक तो अलूवियल फैन बनते हैं, इसके साथ ही जलोढ़ शंकु भी बनते हैं, अलूवियल कॉन भी बनते हैं। तो राइट आंसर होगा बी। अगला सवाल है बासठवां। बासठवें में पूछा गया है चार जो है सैंड ड्यून्स दिए गए हैं और सैंड ड्यून्स को उनके अलाइनमेंट के हिसाब से जमाना है। तो सबसे पहले है लॉन्गिट्यूडनल। तो लॉन्गिट्यूडनल जो सैंड ड्यून्स होता है वो सीप है। सीप में क्या होता है, जो एक भुजा है वो कट जाती है और जो अनुप्रस्थ होते हैं वो अनुदैर्ध्य में कन्वर्ट हो जाते हैं। इस तरह ये तलवार नुमा शेप में होते हैं। तो ए को थर्ड से मैच करना है। अब हमारे पास दो ऑप्शन बचते हैं। दूसरा है ट्रांसवर्स, अनुप्रस्थ प्रकार का। तो अनुप्रस्थ प्रकार का होता है, बरखान होता है, वो अनुप्रस्थ प्रकार का होता है। और तीसरा है पैराबोलिक। तो पैराबोलिक सैंड ड्यून्स हमेशा कोस्टल इलाके में बनते हैं, क्योंकि एक तरफ वेजिटेशन का कवर का अवरोध आ जाता है और जैसे ही हवा समुद्र में नीचे की ओर से ऊपर की ओर चलती है तो पैराबोलिक सैंड ड्यून्स बनते हैं। और कॉम्प्लेक्स प्रकार का है वो है रिवर्सिंग। तो इनको मैच करेंगे तो हमारा राइट आंसर होगा बी। अगला सवाल है तिरसठवां। तिरसठवें में पूछा गया है लाइम स्टोन कैवर्न कॉलेप्स होती है, मतलब उसकी जो रूप है वो गिर जाती है, तो उस फीचर का नाम क्या होगा। तो ग्राउंड वाटर से जब इरोजन होता है तो एक समय ऐसा आता है कि जो छत गिर जाती है, तो उसको या तो कॉलेप्स सिंक बोलते हैं और या उसको डोलाइन बोलते हैं। तो एक तरह से जो स्वेलो हॉल बनता है, सॉल्यूशन सिंक हॉल बनता है, उसके बाद में डोलाइन, उवाला, पोलजे, इस तरह से सीक्वेंस होती है। तो डोलाइन में छत गिर जाती है, तो तिरसठवें का होगा डी। अगला सवाल है चौसठवां, सी फ्लोर स्प्रेडिंग थ्योरी 1960 में किसने दी है? तो सी फ्लोर स्प्रेडिंग दी है हैरी हेस ने। राइट आंसर होगा सी। अगला सवाल है पैंसठवां, पैंसठवें में पूछा गया है जो पेरेंट रॉक कौन सी होती है और साथ ही प्राइमरी रॉक भी कौन सी होती है, मतलब पेरेंट रॉक और प्राइमरी रॉक कौन सी रॉक कहलाती है। तो सबसे ज़्यादा जो अर्थ क्रस्ट में क्या होती है, अर्थ क्रस्ट में होती है इग्नियस रॉक, 90% से ऊपर इग्नियस रॉक होती है, क्योंकि वही जो मैग्मा आता है और उस मैग्मा से बनी है। और इन्हीं का ही, इन्हीं इग्नियस चट्टानों का जो प्राइमरी रॉक है, इन्हीं का क्या होता है, अपरदन होता है सेडिमेंटेशन, सेडिमेंट्री रॉक्स के रूप में, और फिर सेडिमेंट्री रॉक्स वापस क्या कन्वर्ट हो जाती है, मेटामॉर्फिक में कन्वर्ट हो जाती है। तो मेनली इग्नियस रॉक होती है। तो पैंसठवें का हो गया ए। अगला सवाल है छियासठवां। छियासठवां जो राजनीतिक भूगोल से पूछा गया है, इसमें पूछा गया influence of sea power upon history, ये बुक किसने लिखी? तो समुद्री जो शक्ति के बारे में ए टी महान ने बुक्स लिखी थी। एक ये सी पावर अपॉन हिस्ट्री लिखी है, एक सी पावर अपॉन फ्रेंच जो हिस्ट्री है उस पर लिखी गई है। अगला सवाल है सिसठ सा, सिसठवां। अगला सवाल है सिसठवां। सिसठवें में चार जियोग्राफर दिए हैं और सामने चार बुक्स दी हुई है, तो जो गलत युग में है उसे पहचानना है। तो जो चार ऑप्शन दिए, हैगेट है Geography, ए मॉडर्न सिंथेसिस सही है, P E James all possible world सही है, डार्विन ओरिजिन ऑफ स्पीसीज सही है। जो गलत है वो है जीपी मार्श। जीपी मार्श ने एक्सप्लेनेशन इन Geography नहीं दी, एक्सप्लेनेशन इन Geography है वो डेविड हार्वे ने दी है।
अगला सवाल है, पृथ्वी की परिधि का पहला माप किसने लिया था? तो पृथ्वी की परिधि का फर्स्ट मेजरमेंट लिया था इरेटोस्थनीज ने। इरेटोस्थनीज ने जो दो लाख बावन हज़ार स्टेडिया पृथ्वी की परिधि बताई थी। अब जो इसके अलावा जो जो ये रोमन सॉरी, अगला सवाल है उनसत्तरवां। उनसत्तरवें में जो स्कॉलर दिए हुए इनको क्रोनोलॉजिकल ऑर्डर में जमाना है ग्रीक स्कॉलर को। तो सबसे पहले एनेक्सीमेंडर, फिर आए प्लेटो, प्लेटो के बाद में अरस्तु, अरस्तु के बाद में इरेटोस्थनीज। राइट आंसर होगा सी। अगला सवाल है सत्तरवां। सत्तरवें में पूछा गया है किसी भी देश की भौगोलिक स्थिति प्रमुख कारक है। तो ये क्वेश्चन है वो एग्जैक्टली कहीं मिला नहीं है, पर अनुमान ये है कि ये डी विठल सिंह ने लिखा है अर्थ एंड स्टेट बुक में, जो कि पॉलिटिकल Geography से संबंधित है। तो उस समय जो डी विठल सी ने लिखा होगा, पर इसमें मैं श्योर नहीं हूँ। अगला सवाल है इकहत्तरवां। इकहत्तरवें में पूछा गया पुश एंड पुल थ्योरी किससे संबंधित है? तो push and pull theory Lee ने दी थी और वो माइग्रेशन से संबंधित है। अगला सवाल था बहत्तरवां। बहत्तरवें में पूछा गया है स्पेशियल मोबिलिटी ट्रांजिशन थ्योरी किसने दी थी? ये भी माइग्रेशन से संबंधित है और ये दी थी जेलेंस्की ने। राइट आंसर सी। अगला सवाल है तिहत्तरवां। तिहत्तरवें में पूछा गया V shaped valley typically occur as a result of. तो वी शेप्ड वैली बनती है, वी आकार की घाटियां बनती है रिवर के इरोजन से, और यू आकार की घाटियां बनती है किससे? ग्लेशियर के इरोजन से। राइट आंसर होगा ए। अगला सवाल है क्रूड बर्थ रेट निकालने का फॉर्मूला क्या है? तो क्रूड बर्थ रेट निकाली जाती है प्रति हज़ार व्यक्तियों पर। तो इसमें क्या है, जितने बर्थ हुए और कितनी पॉपुलेशन पे हुए इंटू हज़ार, बी बटे पी इंटू हज़ार, राइट आंसर होगा बी। अगला सवाल है पिचहत्तरवां। पिचहत्तरवां में पूछा गया है इंडियन पॉपुलेशन की जो रैपिड ग्रोथ है वो कौन से पीरियड में हुई? तो रैपिड ग्रोथ हुई 1951 से लेके 1981 में। इस दौरान जो जनसंख्या वृद्धि दर है, दशक की जनसंख्या वृद्धि दर है वो बहुत ज़्यादा थी और 71 के बाद में थोड़ा डिक्लाइन शुरू होता है, 81 में भी हाई थी, उसके बाद थोड़ा अब डिक्लाइन देखने को मिलता है। अगला सवाल है निम्न में से कौन सा एक एग्जाम्पल है स्ट्रेटेजिक ऑर्गेनाइजेशन का, रणनीतिक संगठन का? तो नाटो है वो रणनीतिक संगठन का उदाहरण है, क्योंकि यह एक तरह से मिलिट्री कॉरपोरेशन है। बाकी जैसे ओपेक है वो तेल से संबंधित है। इसी प्रकार जो ओ ए यू है वो अफ्रीकन सहयोग के लिए है और सीमा है वो बिजनेस सहयोग के लिए। अगला सवाल है सतहत्तरवां। सतहत्तरवें में पूछा गया है सिविलाइजेशन एंड क्लाइमेट किताब किसने लिखी थी? तो सिविलाइजेशन एंड क्लाइमेट ई हंटिंगटन ने लिखी थी, राइट आंसर डी। अगला सवाल है अठहत्तरवां, अठहत्तरवां में पूछा गया है the theory of agriculture location किसने प्रोपाउंड की थी? तो यह वॉन थ्यूनेन ने की थी। अगला सवाल है 79, 79 में क्या पूछा गया है, फ्रंटियर के बारे में चार स्टेटमेंट दिए हुए हैं और उनमें से कौन से करेक्ट है ये हमें पता लगाना है। फ्रंटियर यानी कि सीमांत। तो पहला जो स्टेटमेंट है वो है frontier area is man made, that means it's gets political and legal recognition. तो फ्रंटियर को पॉलिटिकल और लीगल रिकॉग्नाइजेशन नहीं होता है क्योंकि ये सीमा के दोनों तरफ होते हैं, तो इसको लीगल रिकॉग्नाइज नहीं, नहीं होता है, तो पहला गलत हो जाएगा। और पहला गलत को अगर निकाल दें तो ए बी सी में पहला दिया गया है तो हमारे पास बचता है डी जो कि राइट होगा। फिर भी हम देखते हैं बाकी वाले स्टेटमेंट में क्या कहता है। फ्रंटियर कहाँ होते हैं? आउटस्कर्ट ऑफ स्टेट में होते हैं, बाहरी तरफ मतलब आउटस्कर्ट में होते हैं। अगला सवाल है, सॉरी अगला जो बिंदु है वो तीसरा है, उसमें पूछा, उसमें बताया गया कि frontier is the first to be affected in any kind of political change, war etcetera between the state. जब भी कोई युद्ध जैसी परिस्थिति आती है, पॉलिटिकल चेंज आती है, तो बॉर्डर के आसपास वाला एरिया होता है फ्रंटियर और वही सबसे पहले प्रभावित होता है, बिल्कुल सही है। अगला जो बिंदु है वो है चौथा। चौथे में बताया गया frontier is located in the no man land of the state. तो नो मैन लैंड होता है, फ्रंटियर बेसिकली एरिया होता है और बॉर्डर होती है लाइन, तो ये नो मैन लैंड्स कहलाता है। तो दूसरा, तीसरा, चौथा सही है, सही आंसर हो गया डी। अगला सवाल है एटीएथ। तो एटीएथ में पूछा गया है कि जो डेमोग्राफिक ट्रांजिशन की जो सेकंड स्टेज होती है उसमें क्या कंडीशन आती है। तो फर्स्ट स्टेज में तो हाई बर्थ रेट होती है और हाई डेथ रेट होती है, और जब दूसरी स्टेज शुरू होती है तो डेथ रेट डिक्लाइन होना शुरू हो जाती है और high rate, high birth rate बनी रहती है। तो अस्सीवें का जो आंसर होगा वो होगा सी, उच्च जन्म दर घटती मृत्यु दर। अगला सवाल है इक्यासीवां। इक्यासीवें में पूछा गया है कि कौन सा पिरामिड हमेशा सीधा होता है। तो जो ऊर्जा का पिरामिड है वो हमेशा सीधा होता है, क्योंकि ऊर्जा जब उच्च स्तर में जाती है तो 10% ही एक जनरेशन से दूसरे में जाती है। जैसे पौधों से प्राथमिक उपभोक्ता ले रहे हैं तो 10% ही ले पाएंगे, फिर प्राथमिक उपभोक्ता से द्वितीयक ले रहे हैं तो उसका 10% यानी कि 1% पहुंचेगी। तो इस तरीके से जो ऊर्जा पिरामिड है वो एकदम सीधा होता है त्रिभुज की तरह। अगला सवाल है बयासीवां। बयासीवें में पूछा गया है देश का नाम और स्टॉर्म का नाम। तो चार देश या जो भी एरिया दिए हुए हैं और इन एरिया के सामने स्टॉर्म लिखा हुआ है। तो फिलीपींस में क्या आता है? फिलीपींस में आता है टाइफून। उत्तरी अटलांटिक महासागर में क्या आता है? हरिकेन आता है। यूएसए में क्या आता है? यूएसए में टॉर्नेडो आता है। और ऑस्ट्रेलिया में क्या आता है? ऑस्ट्रेलिया में आता है विली विलीज। राइट आंसर होगा सी।
अगला सवाल है तिरासीवां, तिरासीवें में पूछा गया है कि जो ओजोन लेयर है स्ट्रेटोस्फीयर में वो क्या करती है, एब्जॉर्ब करती है part portion of the radiation from the sun. तो सन में से कुछ पोर्शन जो रेडिएशन में से पोर्शन होता है जो यूवी रेज का होता है उसको रोक एब्जॉर्ब करती है और प्रिवेंट करती है अर्थ तक पहुँचने से, बिल्कुल हमारी रक्षा करती है, तो ये सही है। दूसरा है ओजोन हॉल है वो डिस्कवर्ड किया गया कहाँ पे, अंटार्कटिक महाद्वीप पे, बिल्कुल ये भी सही है। पर जो रीजन है वो एसर्टेशन की व्याख्या नहीं करता है, तो हमारा जो राइट आंसर होगा वो बी, ए और आर दोनों सही है, लेकिन आर ए की व्याख्या नहीं कर रहा है। अगला सवाल है चौरासीवां, चौरासीवें में पूछा गया है कि इनमें से जो कॉपेन के सिंबल है वो जो और रीजन दिए गए हैं वो कौन सा करेक्टली मैच नहीं है। तो जो ट्रॉपिकल सवाना टाइप होता है वो होता है ए डब्ल्यू, ए एस मतलब एस मतलब समर ड्राई हो गया, जबकि सवाना में क्या होता है विंटर ड्राई होता है, समर में बारिश हो, बारिश होती है। तो डी बिल्कुल गलत है। बाकी भले ही ए एम डब्ल्यू कहें जो मानसून टाइप है वो इंडिया में होता है, सी डब्ल्यू जी जो गंगा का मैदान है वो भी मानसून टाइप है, और D F C cold humid winter type with short summer ये भी इंडिया में है। तो ये सारे सही है, राइट आंसर होगा डी। अगला सवाल है पिचासीवां, पिचासीवें में पूछा गया वाल्विस रिज कहाँ पे है, तो वाल्विस रिज है दक्षिणी अटलांटिक महासागर में, तो राइट आंसर होगा ए। अगला सवाल है छियासीवां, छियासीवें में पूछा गया है the equatorial low pressure belt है वो उसका एक्सटेंट क्या है, तो उसका सीधा सा आंसर है पाँच डिग्री नॉर्थ से लेके पाँच डिग्री साउथ लैटिट्यूड या अक्षांश तक, राइट आंसर होगा ए। अगला सवाल है सत्यासीवां, सत्यासीवें में पूछा गया प्रिंसिपल दे Geography ह्यूमेने किसने लिखी है, नाम से ही पता लग रहा है कि ये फ्रेंच लैंग्वेज में दे लगा हुआ है, तो, तो विडाल डी ला ब्लास ने लिखी है, राइट आंसर होगा ए। अगला सवाल है अट्ठासीवां, अट्ठासीवें में जो लुइस ममफोर्ड ने स्टेजेस ऑफ अर्बन डेवलपमेंट बताई गई थी उनको सीक्वेंस में जमाना था। इस जो सीक्वेंस में जो इकोपोलिस लिखा हुआ है वो सही में वर्ड है इयोपोलिस। बुक के अंदर ही जो शायद बंसल की बुक है उसमें मिस प्रिंट हो रखा है, इस वजह से ये इकोपोलिस लिख लिया गया, तो ये ऑब्जेक्ट कर सकते हैं। तो रा-, इसमें राइट आंसर है पहले बनता है इयोपोलिस, बाद में बनता है पोलिस, फिर बनता है मेट्रोपोलिस और उसके बाद में बनता है मेगालोपोलिस। राइट आंसर होगा सी। अगला सवाल है एटी नाइन्थ, एटी नाइन्थ में पूछा गया है मैकिंडर क्या करता है, डेकोरेट करता है यूरोप, एशिया और अफ्रीका के बहुत बड़े हिस्से को एज ए वर्ल्ड आइलैंड।
अब जो इसका रीजन है, रीजन में लिखा गया है कि सात बटे आठ जनसंख्या है वो इस जो वर्ल्ड की जनसंख्या है वो इस वर्ल्ड आइलैंड में रहती है। अब सात बटे आठ यानी विश्व की मैं मुख्य जनसंख्या यहीं रहती है, इसी वजह से उसने इसका नाम वर्ल्ड आइलैंड दिया है। तो इसका जो राइट आंसर होगा कि भाई दोनों कथन सत्य है और आर ए की सही व्याख्या करता है। अब जो ऑफिशियल इसमें थोड़ा सा डाउट है कि भाई व्याख्या कर रहा है कि नहीं कर रहा है, पर लग रहा है कि विश्व की बड़ी जनसंख्या यहाँ रहती है, इसलिए उसने नाम इसको विश्व द्वीप दिया। तो अभी के लिए हम ये मान लेते हैं राइट आंसर ए। अगला सवाल है नब्बेवां, नब्बेवें में क्या है, चार भूगोलवेत्ता दिए गए और सामने उनके काम को दर्शाया गया है। तो वेबर ने क्या दिया, theory of industrial location. Von Thunen ने क्या दिया, एग्रीकल्चर लोकेशन, जो अभी एक सवाल रिपीट हुआ है। क्रिस्टोलर ने क्या दिया, सेंट्रल प्लेस थ्योरी। और वीवर ने क्या दिया, वीवर ने दिया क्रॉप कॉम्बिनेशन। इनको मैच करेंगे तो राइट आंसर आएगा ए। अगला सवाल है इक्यानवे, नाथुला पास कहाँ है? तो नाथुला पास है एक भले जेलेपला पास है, दोनों कहाँ है, सिक्किम में। तो राइट आंसर होगा डी। सिक्किम को किससे जोड़ता है, तिब्बत से जोड़ता है, जो कि चाइना का ऑटोनॉमस रीजन है। बार अगला सवाल है बारानवा, बारानवे में क्या है, इंग्रेडिएंट दिए गए, सामने केमिकल फार्मूला दिया गया है। तो अमोनिया का फार्मूला होता है एन एच थ्री, बिल्कुल सही। मीथेन का फार्मूला होता है C H four, carbon monoxide का फार्मूला होता है सी ओ, दोनों कैपिटल में होते हैं। यहाँ पे मिस प्रिंटिंग हुई है टाइपिस्ट से, सी छोटा ओ लिख दिया, जो कि कोबाल्ट का फार्मूला होता है, कार्बन मोनोऑक्साइड का होता है सी और बड़ा ओ। फिर कार्बन डाइऑक्साइड होती है उसका होता है सी ओ टू। तो बिल्कुल सिंपल था, इसका जो राइट आंसर होगा बी। अगला सवाल है कि आइसोडेपेन किसको रेफर करती है? तो आइसोडेपेन जो वेबर की थ्योरी है, लिस्ट कॉस्ट थ्योरी, उसमें क्या है, line of equal transport cost की होती है। तो आइसोटिम होती है वो इक्वल ट्रांसपोर्ट कॉस्ट होती है इंडिविजुअल प्रोडक्ट के लिए और इंडिविजुअल आइटम के लिए, और टोटल ट्रांसपोर्ट कॉस्ट होती है वो होती है आइसोडेपेन। तो राइट आंसर हो गया तिरानवे का D, line of equal transport cost है वो एक में ही दिया गया है, राइट आंसर हो गया डी। अगला सवाल है चौरानवा, रीजनल इम्बैलेंस, क्षेत्रीय असंतुलन कब पैदा होता है? तो क्षेत्रीय असंतुलन मेनली जो पैदा होता है वो होता है संसाधनों की क्षेत्रीय असमानता के कारण। कुछ क्षेत्रों में तो रिसोर्सेज भरपूर दिए और कुछ बेचारे वहाँ पे संसाधन है ही नहीं, तो इस वजह से क्या होती है, क्षेत्रीय असमानता पैदा हो जाती है। क्योंकि जहाँ पे अच्छे संसाधन है वहाँ विकास अच्छा हो जाता है, और जहाँ पे संसाधनों की कमी है वहाँ विकास में कमी रह जाती है, तो रीजनल इम्बैलेंस हो जाता है। तो चौरानवे का आंसर हो गया डी। अगला सवाल है पंचानवे, पंचानवे में क्या है, बायोम दिए हुए, बायोम में क्या है, सामने दिए हुए ट्री, तो मैच करना है। अगर इसको थोड़ा गौर से देखें तो डेजर्ट बायोम लिखा हुआ है। डेजर्ट बायोम का पौधा होता है अकेसिया, जो कि बबूल फैमिली का है। अकेसिया कैटेचू जैसे कत्था हो गया, या फिर अकेसिया सेनेगल यानी कि जो कुमट हो गया, इस तरीके से जो अकेसिया नॉर्मली बबूल के लिए यूज होता है। तो ये डेजर्ट का पौधा हो गया। तो डी को पहले से मैच करना था, तो डी को पहले से मैच करेंगे तो राइट आंसर हो जाएगा बी। फिर भी बाकी वाले पौधों को भी देख लेते हैं। ए का चौथा, बी का सेकंड। तो ए का चौथा सवाना बायोम में क्या होता है, ए का चौथा बाओबाब पौधा होता है। बाओबाब पौधा काफ़ी बड़ा होता है, जो बोटल ट्री कहलाता है, और इसके नीचे कुछ ट्राइब होती है वो घर बना के भी रहती है, क्योंकि ये नीचे इसकी जड़ें होती है वो ठंडी रहती है। और फिर जो अगला है बी का सेकंड, बी का सेकंड यानी कि डेसिडियस, जो टेम्परेट डेसिडियस फॉरेस्ट है वो होता है मैपल। और इसके अलावा जो सी का पांचवा यानी कि टैगा फॉरेस्ट बायोम का पांचवा लार्च होता है, जो कि कॉनिकल टाइप होता है। अगला है एवरग्रीन फॉरेस्ट बायोम, तो एवरग्रीन फॉरेस्ट बायोम का है ई का थर्ड डाईवुड होता है। तो एवरग्रीन के जो पौधे हैं वो हमें सभी को पता है। अगला सवाल है नाइन्टी सिक्स्थ, नाइन्टी सिक्स्थ है जो अभी सेट का एक पेपर सॉल्व कराया था उसमें से रिपीट हुआ है कि भाई ध्वनि की कितनी तीव्रता है वो मनुष्य के लिए ध्वनि प्रदूषण का कारण बनती है। तो जनरली डब्ल्यू एच ओ की डेफिनेशन है वो पैंसठ डेसिबल की है ध्वनि प्रदूषण के लिए, पर जो हजार्डियस होती है मानव के लिए वो होती है अस्सी डेसिबल से ऊपर। राइट आंसर हो गया बी। अगला सवाल है नाइन्टी सेवन्थ, जो इंटरनेशनल स्टैंडर्ड है, according to the international standard atmosphere, जो सी लेवल पे जो मानक एयर प्रेशर होता है वो कितना होता है, तो वो होता है एक हज़ार तेरह पॉइंट दो पाँच मिली बार, ये होता है मानक एयर प्रेशर। अगला सवाल है अंठानवा, अंठानवे में पूछा गया the Indian board of wild life जो कि उन्नीस सौ बावन में बना था, तो इसका मेन उद्देश्य क्या था, तो इसका मेन उद्देश्य केवल और केवल था protection of wild animal, vegetation cover के प्रोटेक्शन का कोई लेना देना नहीं था और कंजर्वेशन रिजर्व का भी कोई लेना देना नहीं था। तो अंठानवे का हो गया वन ओनली, अंठानवे का ए। अगला सवाल था निन्यानवा, निन्यानवे में पूछा गया है amount of energy received at the earth surface depend on, जो अर्थ सरफेस पे एनर्जी का अमाउंट मिलता है, रिसीव होता है, वो किस पे डिपेंड करता है, तो वायुमंडल की संरचना में परिवर्तन, बिल्कुल वायुमंडल की संरचना में परिवर्तन हो जाएगा, जैसे कि कोहरा छा जाता है तो अमाउंट ऑफ एनर्जी नहीं मिलेगी। इसी प्रकार changes in the transparency of the atmosphere, तो जैसे कोहरा छा जाता है उसमें भी क्या होता है, ट्रांसपेरेंसी चेंज हो जाती है तो एनर्जी कम मिलेगी। इसी प्रकार modification of energy in the transit, तो जब जो एनर्जी पॉकेट्स आते हैं तो एनर्जी आती है उस समय बीच में क्या है, रास्ते में ही कुछ मॉडिफिकेशन हो जाए तो भी चेंजेस हो सकते हैं। तो जो हमारा राइट आंसर होगा एक दो तीन, यह कि राइट आंसर होगा डी, एक दो तीन, तीनों सही है। अगला सवाल है जो कथन दिए गए और वो है कल्चर से संबंधित। कल्चर क्या है? ट्रांसफ़र होती है, बिल्कुल कल्चर ट्रांसफ़र होती है, जैसे वेस्टर्न कल्चर है यहाँ पे ट्रांसफ़र हो रही है भारत की तरफ। दूसरा है culture is, culture is able to adapt according to the situation, और कल्चर में क्या है, एडेप्ट कर लेती है जैसी सिचुएशन आती है। जैसे मुगल आए तो कुछ मुगलों की संस्कृति हमने ले ली, तो अंग्रेज आए तो कुछ अंग्रेजों की ले ली, तो जैसी कंडीशन आती है वैसे ये एडेप्ट हो जाती है, ये भी सही है। तीसरा है culture is only non material, ये बिल्कुल गलत है। कल्चर मटेरियल भी होती है, मटेरियलिस्टिक भी होती है और नॉन मटेरियलिस्टिक भी होती है। जैसे कि यूनेस्को की कल्चरल हेरिटेज साइट है, तो कल्चरल हेरिटेज साइट है वो क्या है, मटेरियल वाली होगी, और कुछ नॉन मटेरियल वाली, नॉन मटेरियल जैसे कोई डांस वगैरह है, इंटेंजिबल आइटम है, वो हो गए नॉन मटेरियल। तो दोनों होती है, जैसे कि फूड हैबिट्स वगैरह, ये होगी नॉन मटेरियल। तो हंड्रेड का हो गया पहला और दू, दूसरा सही है और तीसरा क्या है, गलत। अगला सवाल है एक सौ एकवां, एक सौ एकवें में पूछा गया है जो साइज़ के अकॉर्डिंग क्या है, जो ये सेटलमेंट है इनको अरेंज करना है। तो गांव सबसे छोटा होता है विलेज, फिर गांव से बड़ा होता है कस्बा यानी कि टाउन, और फिर उसके बाद में कॉनर्बेशन बड़ा होता है और सबसे बड़ा होता है मेगालोपोलिस। तो राइट आंसर हो गया एक सौ एकवें का बी। अगला सवाल है एक सौ दोवां, एक सौ दोवें में पूछा गया है कौन सा ह्यूमन फैक्टर है वो सॉइल इरोजन से संबंधित नहीं है। अब फार्म प्रैक्टिस चेंज करते हैं तो सॉइल इरोजन होता है। जैसे कि आप बहुत ही ज़्यादा कॉमर्शियल फार्मिंग करेंगे, एकदम इरिगेशन फार्मिंग करेंगे तो क्या होगी, तो जो सॉइल है, मर्दा है, उसका क्या हो जाएगा, इरोजन, अपरदन शुरू हो जाएगा, क्योंकि हम ज़्यादा बहुत ही ज़्यादा सिंचाई कर रहे हैं, उस वजह से मर्दा क्या ऊसर हो जाती है। तो पहला बिल्कुल गलत है, सॉइल इरोजन से संबंधित है। अब पहला गलत है मतलब पहले को निकालना है, तो ए में पहला दिया ये भी निकला, सी में पहला दिया ये भी निकला, डी में पहला दिया ये भी निकला, तो हमारे पास बचता है right answer B, fourth only. Density of vegetation है वो कोई ह्यूमन फैक्टर नहीं है सॉइल इरोजन का। बाकी भले माइनिंग है, फार्म प्रैक्टिस चेंज है और मैनेजमेंट जो मेजर्स है, हम मैनेजमेंट जो करते हैं अर्थ पे ह्यूमन एक्टिविटीज़, अब वो मैनेजमेंट कहीं ना कहीं सॉइल इरोजन का कारण बनता है। अगला सवाल है एक सौ तीनवा, यू एन ई पी किससे रिलेटेड है? तो यू एन ई पी की फुल फॉर्म है United Nations Environmental Programme, right answer C. अगला सवाल है एक सौ चारवां, एक सौ चारवें में पूछा गया इकोलॉजिकल नीचे है वो पहली बार किसने दिया था? तो पहली बार इकोलॉजिकल नीचे का कॉन्सेप्ट दिया था जे ग्रिनेल, इन्होंने दिया था उन्नीस सौ सत्रह में, यहाँ पे मिसप्रिंट हो गया है उन्नीस सौ इकहत्तर। अगला सवाल है एक सौ पाँचवां, एक सौ पाँचवें में पूछा गया है इकोलॉजी टर्म है वो किसने दी थी? इकोलॉजी टर्म है वो अर्नेस्ट हैकल ने दी थी। इसके अलावा बात करें टेंसले ने, टेंसले ने इकोसिस्टम दिया था। ओडम फादर ऑफ इकोलॉजी कहलाता है। क्लीमेंट्स ने इकोलॉजिकल सक्सेशन दिया था।
अगला सवाल है एक सौ छवा एक सौ छवें में क्या दिया हुआ है भाई, एक मैप दिया है एक अनुपात पच्चीस हज़ार का, जो उसका आर एफ है, तो एक बटा पच्चीस हज़ार का आर एफ है। अब इसका क्या करना है, मैप को रिडक्ट, रिडक्शन करना है मैप का, तो रिडक्शन और एनलार्जमेंट से था, और आधा करना है रिडक्शन में, तो आधा करेंगे तो आर एफ है वो हो जाएगी एक अनुपात पचास हज़ार, राइट आंसर सी। अगला सवाल है एक सौ सातवां, एक सौ सातवें में पूछा गया है कि जो शहरी आबादी को मानचित्र पर दर्शाने की के लिए उपयुक्त नहीं है, तो हम सर्कल से दिखा सकते हैं अर्बन पॉपुलेशन को, स्पीयर से भी दिखा सकते हैं, डिवाइडेड सर्कल से दिखा सकते हैं, सर्कल में उसकी पॉपुलेशन आ गई, साथ में डिवाइडेड सर्कल में वहाँ मेल फीमेल को भी दर्शा सकते हैं और भी चीज़ों को दर्शा सकते हैं। इसके अलावा जो हैच्यूर दिया हुआ है, हैच्यूर है वो रिलीफ को दिखाने का, अ, जो फीचर है, मतलब रिलीफ इससे दिखाया जाता है, तो हैच्यूर हो गया गलत, एक सौ सातवें का डी। इसके अलावा अगला सवाल था एक सौ आठवां, एक सौ आठवें में पूछा गया है निम्न में से जो, अ, एयर पॉल्यूटेंट नहीं है, तो नाइट्रोजन गैस जो ये नेचुरली होती है, अ, एटमॉस्फेयर में, तो ये प्रदूषक नहीं है, बाकी भले ही धुआँ है, भले कार्बन डाइऑक्साइड है, सल्फर डाइऑक्साइड है, ये सारी की सारी प्रदूषक है। राइट आंसर होगा एक सौ आठवें का ए। अगला सवाल है एक सौ नौवां, एक सौ नौवें में क्या है, कल्चरल रीजन है, इन कल्चरल रीजन को, इनकी कैटेगरी को साइज के अकॉर्डिंग जमाना है डिक्रीजिंग ऑर्डर में। तो सबसे बड़ा होता है कल्चरल वर्ल्ड, कल्चरल वर्ल्ड से छोटा होता है कल्चरल रिल्म, कल्चरल रिल्म से छोटा होता है कल्चरल रीजन। अब कल्चरल रीजन में अपन कल्चरल लैंडस्केप भी बोल सकते हैं, फिर कल्चरल पॉइंट भी बोल सकते हैं, ऐसे आगे इसको बढ़ा सकते हैं। तो एक सौ नौवें का हो गया डी। फिर होता है एक सौ दसवां, एक सौ दसवें में आर एफ और आर एफ के सामने, अ, जो ये कौन से टाइप का मैप होगा, मतलब स्केल है वो किस लेवल की होगी, तो जो सबसे जो बड़ा आर एफ है वो है एक लाख पच्चीस हज़ार का। तो बड़ा आर एफ है तो एक छोटे एरिया का मैप होगा, तो ये होगा कैडस्ट्रल मैप, क्योंकि यहाँ पे रेवेन्यू कलेक्शन हमारा, अ, उद्देश्य होता है, तो माइन्यूट डिटेल्स को दिखाया जाता है। तो डी को पहले से मैच, अ, अ, जो डी को है वो पहले से मैच करना था। अब आता है मीडियम। अब हमारे पास तीन ऑप्शन बचते हैं, अ, ढाई लाख का और पचास लाख का और पचास हज़ार का। तो इनमें से जो बीच वाली जो वैल्यू है उसको मीडियम में, अ, उसको ये जो ढाई लाख वाली है उसको मीडियम स्केल के सामने मैच कर देंगे। अब आती है पचास हज़ार, पचास हज़ार भी लार्ज स्केल है, इसको लार्ज से मैच कर देंगे, और पचास लाख क्या है, बहुत ही स्मॉल स्केल है, तो इससे मैच कर देंगे। तो राइट आंसर हो गया ए। अगला सवाल है एक सौ ग्यारहवां, एक सौ ग्यारह में पूछा गया है जो काई स्क्वायर टेस्ट होता है, अ, वो मेनली किसके लिए यूज किया जाता है, तो रिग्रेशन के लिए यूज नहीं किया जाता है, नॉर्मेलिटी ऑफ फ्रिक्वेंसी डिस्ट्रीब्यूशन के लिए भी नहीं किया जाता है एस्टेब्लिश, उसके लिए भी हाँ, ये जनरली मेनली किया जाता है इंटर रिलेशन के लिए, यानी कि दो वेरिएबल में आपस में वो इंटर रिलेट तो नहीं कर रहे हैं, इसको चेक करने के लिए काई स्क्वायर मेनली किया जाता है। इसके अलावा, अ, वेरिएबिलिटी के लिए भी किया जाता है, बट मेनली इंटर रिलेशन के लिए किया जाता है।
अगला सवाल है एक सौ बारहवां। एक सौ बारहवें में एथनिक रिलीजन का टाइप कौन सा है? तो हिंदू रिलीजन, हिंदू रिलीजन है, हिंदू धर्म है, वो एथनिक टाइप है। बाकी जैसे ईसाई, जैन वगैरह है, जो ईसाई, जैन, मुस्लिम है, ये है यूनिवर्सल धर्म है, यूनिवर्सल मूल्यों पे आधारित है इस कारण। अगला सवाल है एक सौ तेरहवां। एक सौ तेरहवें में पूछा गया है कि जो कथन और कारण दिए हुए हैं, तो बायोटिक रिसोर्सेज क्या होते हैं? Biotic resources are obtained from biosphere and have life such as human beings, flora, fauna. तो भले ही आदमी है, भले ही फ्लोरा है, फोना है, ये सारे के सारे जो सजीव वस्तुएं हैं वो क्या है, बायोटिक रिसोर्सेज है और बायोस्फीयर से ऑब्टेंड होते हैं। बिल्कुल सही बात है। दूसरा बात है आर, आर में लिखा गया है कि एबायोटिक रिसोर्सेज है, are those things which are composed of non living things, या निर्जीव वस्तुएं, for example rocks, air and metals. ये भी सही है, पर ये सजीव की बात कर रहा है, ये निर्जीव की बात कर रहा है, तो ये कोई व्याख्या नहीं कर रहा है, एक्सप्लेन नहीं कर रहा है, तो राइट आंसर होगा बी, दोनों सही है, पर आर है वो एक ही व्याख्या नहीं कर रहा है। अगला सवाल है एक सौ चौदहवां। एक सौ चौदह में पूछा गया है कि Dravidian, Malay, Polynesian linguistic group में से कौन सी लैंग्वेज फैमिली नहीं है? तो इस ग्रुप में द्रविडियन आ गया तो द्रविडियन पक्की लैंग्वेज इसी की हो गई, मलय आ गया तो मलय से मलयन भी हो गई, और पॉलिनेशियन आ गया तो पॉलिनेशियन, माइक्रोनेशियन, ये जो आसपास वाले द्वीप समूह वाले जो कंट्रीज है उसकी हो गई माइक्रोनेशियन। जो मंगोलिक है, मंगोलिक लैंग्वेज फैमिली है वो इस ग्रुप का हिस्सा नहीं है, ये बिल्कुल अलग पड़ जाती है। तो राइट आंसर हो गया एक सौ चौदह में सी। अगला है एक सौ पंद्रहवां। एक सौ पंद्रह में पूछा गया है पॉपुलेशन पिरामिड का क्या महत्व है। तो पॉपुलेशन पिरामिड में हम क्या दर्शाते हैं, एक तो जो एज को ग्रुप में दिखाया जाता है और एक तरफ मेल दिखाया जाता है, एक तरफ फीमेल दिखाया जाता है, यानी सेक्स रेशियो भी हम दिखा सकते हैं। तो एज एंड सेक्स रेशियो की स्टडी करने के लिए ये मददगार होते हैं। तो राइट आंसर हो गया डी। अगला सवाल है एक सौ सोलहवां। एक सौ सोलह में पूछा गया कि alluvial soil are very fertile, बिल्कुल बहुत ही ज़्यादा उर्वर होती है। अब जो कारण लिखा गया, mostly these soils contain adequate proportion of potash, phosphoric acid and lime. बिल्कुल इसमें पोटास, फॉस्फोरिक एसिड और लाइम भरपूर होता है, तो इसी वजह से ये क्या होती है, फर्टाइल होती है, उर्वर होती है। तो ए और आर दोनों सही है, और आर क्या कर रहा है, ए की व्याख्या कर रहा है, एक्सप्लेन कर रहा है। अगला सवाल है एक सौ सत्रहवां। एक सौ सत्रहवें में पूछा गया है कि zero point three to zero point four micrometre wavelength जो होती है वो ई एम आर में किसकी होती है। तो इसी से संदर्भित एक और आगे सवाल आया गया है। अगर उस सवाल को और इस सवाल को दोनों को एक साथ देखते तो आसानी से पकड़ लेते कि 0.3 से 0.4 है वो है फोटोग्राफिक अल्ट्रा वायलेट रीजन होती है। राइट आंसर हो गया सी। अगला सवाल है एक सौ एक सौ अठारहवें में पूछा गया है कि भारत में जो सेक्स रेशियो है वो यूजुअली डिफाइन किया जाता है। तो भारत में जो सेक्स रेशियो है वो हज़ार पुरुषों पे महिलाओं की संख्या है, तो राइट आंसर हो गया बी, प्रति हज़ार पुरुषों पर महिलाओं की संख्या। अगला सवाल है एक सौ उन्नीसवां, एक सौ उन्नीसवें में चार सीरीज दी हुई है सैटेलाइट की और इन सैटेलाइट सीरीज की लॉन्चिंग ईयर दिए गए, तो कौन सा करेक्टली मैच नहीं है? तो इसमें से दो है वो करेक्टली मैच नहीं है। नोवा सीरीज है वो 1970 में शुरू हुई थी, तो इन्होंने लिख दिया 1979। इसके अलावा स्पोर्ट सीरीज है वो कि 1986 में शुरू हुई थी, इन्होंने लिख दिया 1985। बाकी आईआरएस और लैंडसेट ये दोनों सही है, तो बी और डी दोनों गलत है, तो ये ऑब्जेक्शन करेंगे तो डिलीट होना चाहिए। अगला सवाल है एक सौ बीसवां, एक सौ बीसवें में पूछा गया है प्रिसाइज पोजिशनिंग सर्विस जो डिवाइस है वो यूजफुल होती है। तो प्रिसाइज पोजिशनिंग सर्विस है वो मिलिट्री में यूज की जाती है। जैसे हमें कोई मिसाइल से अटैक करना है तो हमें एग्जैक्ट कोऑर्डिनेट चाहिए होंगे तभी हम अटैक कर पाएंगे, तो यह सैन्य रिसीवर के लिए उपयोगी है। राइट आंसर होगा बी। अगला सवाल है एक सौ इक्कीसवां, एक सौ इक्कीसवें में पूछा गया है जो जनसंख्या की नेगेटिव ग्रोथ है वो 2011 की पॉपुलेशन के अनुसार, 2011 की सेंसस के अनुसार कौन से राज्य में, तो नेगेटिव जो ग्रोथ है वो हुई थी नागालैंड में। राइट आंसर हो गया बी। अगला सवाल है एक सौ बाईसवां, एक सौ बाईसवें में पूछा गया है एकल्चरेशन के बारे में स्टेटमेंट दिए हुए हैं। तो एकल्चरेशन में जो पहला स्टेटमेंट है कि it is part of the social process assimilation which is the final step from struggle to integration. तो एकल्चरेशन में क्या होता है, एक तरह से एसिमिलेशन होता है। पहले तो क्या है, दो कोई भी जो समुदाय है वो आपस में क्या करते हैं, स्ट्रगल करते हैं। मान लो कोई अलग कोई समुदाय आया, बाद में पहले तो स्ट्रगल करेंगे, फिर धीरे धीरे उनका कल्चर का क्या होता है, कल्चर आत्मसात हो जाती है, धीरे धीरे वो दोनों मेल मिलाप से एक ही जगह बस जाते हैं और एसिमिलेशन हो जाता है। तो स्ट्रगल से इंटीग्रेशन, एकता तक का में होता है एकल्चरेशन, ये बात बिल्कुल सही है। दूसरा है this process is active as a result of population migration, displacement, expansion of the country's border. और ये क्या है, एक्टिव है। क्यों? क्योंकि पॉपुलेशन माइग्रेशन करती रहती है, डिस्प्लेस होती रहती है और कंट्री की बॉर्डर भी एक्सपांड करती रहती है। तो इस वजह से क्या है, एकल्चरेशन प्रोसेस है वो हमेशा एक्टिव रहता है। तो दोनों कथन सही है, both sentence first and second are correct, right answer हो गया ए। अगला सवाल है एक सौ तेईसवां, एक सौ तेईसवें में की बात करें तो एक सौ तेईसवें में पूछा गया है कि जो क्रेनियल कैपेसिटी होती है, जो, जो दिमाग को मापती है एक तरह से, तो क्रेनियल कैपेसिटी जो 1300 क्यूबिक सेंटीमीटर 1300 सीसी किसकी होती है, तो 1300 सीसी होती है वो होती है नेग्रिटो की, कॉकेशियन की साढ़े चौदह सौ होती है। तो इस तरीके से राइट आंसर हो एक सौ तेईस में बी। अगला सवाल है एक सौ चौबीसवां।
एक सौ चौबीसवें में इनमें से कौन सा कथन सत्य है ये फाइंड आउट करना था। तो 2011 की पॉपुलेशन के अनुसार जो जनसंख्या घनत्व कितना है, पॉपुलेशन डेंसिटी है, वो है 382। ये बिल्कुल सही है, पहला ही सही है, तो एक सौ चौबीसवें का हो गया ए। फिर भी आगे देख लेते हैं, उत्तर प्रदेश का जो जनसंख्या घनत्व आठ सौ बारानवे नहीं, आठ सौ उनतीस था। इसी प्रकार वेस्ट बंगाल का पॉपुलेशन डेंसिटी हाईएस्ट है, नहीं। बिहार की जो स्टेट में है वो पॉपुलेशन डेंसिटी हाईएस्ट है। इसके प्रकार मिजोरम है वो लोवेस्ट पॉपुलेशन डेंसिटी, ये भी गलत है। अरुणाचल प्रदेश है वो लोवेस्ट पॉपुलेशन डेंसिटी है। तो राइट आंसर हो गया एक सौ चौबीसवें का ए। अगला सवाल है एक सौ पच्चीसवां। एक सौ पच्चीसवें में पूछा गया है कि भाई हाईएस्ट वैल्यू और लोवेस्ट वैल्यू का डिफरेंस होता है सीरीज में, वो क्या कहलाता है? वो कहलाता है रेंज, परास कहलाता है, मीन मीडियन मोड नहीं कहलाता है। तो हमारा राइट आंसर होगा नन ऑफ दीज, इनमें से कोई नहीं। अगला सवाल है एक सौ छब्बीसवां। एक सौ छब्बीसवें में पूछा गया है जो कोरल रीफ्स है वो आ, कितने एक्सटेंड में पाई जाती है? तो ये पाई जाती है 30 डिग्री नॉर्थ से लेके 30 डिग्री साउथ तक। मेनली 25 डिग्री नॉर्थ से 25 डिग्री साउथ तक जो उष्णकटिबंधीय इलाका है उसमें पाई जाती है, और फिर जो मार्जिनल रीजन है 30 डिग्री 25 से 30 वाला उसमें पाई जाती है। तो राइट आंसर हो गया 30 डिग्री नॉर्थ से 30 degree south, right answer B. अगला सवाल है एक सौ सत्ताईसवां। एक सौ सत्ताईसवें में पूछा गया है जो आयरन और है, जो लोहे के अयस्क दिए हुए हैं और उनमें आयरन की मात्रा दी हुई है, तो मैग्नेटाइट कितना होता है? मैग्नेटाइट होता है बहत्तर पॉइंट चार, डी का हो गया पहला। इसी प्रकार ए का सेकंड, ए के सेकंड में हेमेटाइट होता है, उसमें सिक्सटी टू सेवेंटी परसेंट होता है, और बी का हो गया फोर्थ, यानी कि सीडेराइट में होता है दस से अड़तालीस परसेंट, और बाकी बचा लिमोनाइट उसमें हो गया तीस से साठ परसेंट। अगर मैग्नेटाइट का पता है बहत्तर पॉइंट चार तो आसानी से आप ये कर लेते, क्योंकि एक ही ऑप्शन से हो, हो रहा था। अगला सवाल है एक सौ अट्ठाईसवां। एक सौ अट्ठाईसवां ये जो मैं बात कर रहा था कि भाई इसी सवाल से वो फोटोग्राफिक अल्ट्रावायलेट बैंड है वो हो जाता। तो फोटोग्राफिक अल्ट्रावायलेट बैंड क्या है? जीरो पॉइंट थ्री से जीरो पॉइंट फोर। इसके बाद में near infrared, near infrared visible के बाद आता है जीरो पॉइंट सेवन से थ्री माइक्रोमीटर, और फिर मिड इंफ्रारेड ये हो गया आठ से चौदह माइक्रोमीटर, और विजिबल जीरो पॉइंट चार से जीरो पॉइंट सात माइक्रोमीटर। इनको मैच करेंगे तो राइट आंसर आ जाएगा ए। अगला सवाल है एक सौ उनतीसवां। एक सौ उनतीसवें में पूछा गया है जो एग्जेगरेशन हमें निकालना था, तो एग्जेगरेशन में निकाला जाता है, वो निकाला जाता है वर्टिकल स्केल बटे हॉरिजॉन्टल स्केल। तो ऊपर हो जाएगा एक बटे एक अनुपात पच्चीस हज़ार बटे एक अनुपात एक लाख पचास हज़ार। अब क्या है, ये पच्चीस हज़ार नीचे चला जाएगा और एक लाख पचास हज़ार ऊपर चला जाएगा कटने की वजह से। और जो हमारा राइट आंसर होगा एक लाख पचास हज़ार में पच्चीस पच्चीस हज़ार का भाग देंगे तो छः बार जो इसका राइट आंसर सिक्स टाइम आएगा, एग्जेगरेशन आएगा। अगला सवाल है एक सौ तीसवां। एक सौ तीसवें में पूछा गया डीप सी प्लेन है वो वेरी करती है उसकी जनरल डेप्थ, तो जनरली उसकी जो डेप्थ है वो वेरी करती है तीन हज़ार से लेके छः हज़ार मीटर तक। राइट आंसर हो गया सी। अगला सवाल है एक सौ इकतीसवां, एक सौ इकतीसवें में पूछा गया रैंक साइज रूल है उसके फर्स्ट थिंकर कौन है। तो रैंक साइज के बारे में और बैच ने सबसे पहले ऑब्जर्व किया था, पर रैंक साइज रूल दिया था जे जी के जिफ ने सबसे पहले दिया था। तो राइट आंसर हो गया एक सौ इकतीसवें का सी। अगला सवाल है एक सौ बत्तीसवां, एक सौ बत्तीसवें में क्या है, डिपेंडेंसी थ्योरी से कौन सा स्टेटमेंट रिलेट नहीं करता है। तो डिपेंडेंसी थ्योरी में क्या होता है, डिपेंडेंसी थ्योरी में जो, जो डेवलपिंग कंट्री है वो डेवलपिंग कंट्री और एक है डेवलप्ड कंट्री। तो डेवलप्ड कंट्री क्या करते हैं, एक तरह से एक्सप्लॉयटेशन करते हैं डेवलपिंग कंट्री का। अब डेवलपिंग कंट्री पहले से ही सॉरी डेवलप्ड कंट्री जो पहले से डेवलप्ड है, इस वजह से वो क्या है हमेशा एडवांटेज में रहती है, और जो डेवलपिंग कंट्री है वो उनकी एक तरह से मतलब छत्र छाया में रहती है। और इसी तरीके से जो फ्रैंक ने भाई डिपेंडेंसी थ्योरी दी थी उसमें मेट्रोपोलिस जो इलाका है वो सेटेलाइट शहरों का शोषण करता है। इसी तरीके से इसी एग्जाम्पल को लेके उन्होंने बताया था। तो अगर इनके देखें तो डिपेंडेंसी थ्योरी में पहला जो स्टेटमेंट दिया हुआ है, dependency theory focuses on events of export dependence, trade deficit, import nature. तो बिल्कुल इसकी बात करती है कि एक्सपोर्ट डिपेंडेंस है, एक्सपोर्ट की डिपेंडेंस है डेवलप्ड कंट्री पे, जो डेवलपिंग कंट्री की ट्रेड डेफिसिट बिल्कुल होता है, क्योंकि जो विकासशील देश है उनका हमेशा व्यापार घाटा होता है, क्योंकि वो एक्सपोर्ट कम कर पाते हैं और इंपोर्ट में ज़्यादा करना पड़ता है। वापस जैसे हम कच्चा माल भेजते हैं वापस हमें वापस मैन्युफैक्चर्ड गुड्स खरीदना पड़ता है। अगला जो ऑप्शन है वो है poverty and economic development of under developed countries are also explained by such theory. तो जो गरीब देश गरीब क्यों हैं, इसको ये एक तरह से एक्सप्लेन कर रही है कि भाई वो अंडर डेवलप्ड क्यों हैं, उनकी पॉवर्टी और इकोनॉमिक डेवलपमेंट अंडर डेवलप्ड क्यों है, क्योंकि उनका हमेशा शोषण कर रहे हैं डेवलपिंग डेवलप्ड कंट्रियाँ। तो ये भी सही है। अगला है सी। तो सी में पूछा गया है कि developing how the developing countries are connected to the world economic system. तो इसमें ये जो आर्थिक व्यवस्था है इसको पूरा समझाया गया है, ये भी सही है। तो जो हमारा बचता है डी वो राइट है, क्योंकि ये डिपेंडेंसी थ्योरी से संबंधित नहीं है। इसमें क्या है कि dependency theory emerged out of dissatisfaction with the effect of rapid industrialisation, ऐसी कोई भी बात डिपेंडेंसी थ्योरी में नहीं की गई है। तो राइट आंसर हो गया डी। इसका डिटेल वीडियो आप लिंक में देख सकते हैं जो रीजनल डेवलपमेंट की थ्योरी है। अगला सवाल है एक सौ तैंतीसवां। एक सौ तैंतीसवें में पूछा गया है कि जो ओरिजिन ऑफ कोरल रीफ में जो ग्लेशियल कंट्रोल की थ्योरी है वो किसने दी थी? तो ग्लेशियल कंट्रोल की थ्योरी दी थी दिल्ली ने। राइट आंसर हो गया ए। अगला सवाल है कि महाबलेश्वर महाराष्ट्र से कौन सी नदी निकलती है? तो कृष्णा निकलती है, महाबलेश्वर से निकलती है।
अगला सवाल है एक सौ पैंतीसवां। एक सौ पैंतीसवें में पूछा गया है कि कॉन्टिनेंटल सेल्फ में से जो जो विशेषताएँ लिखी हुई उनमें से कौन सी कॉन्टिनेंट सेल्फ की विशेषता नहीं है। तो ये महासागर का क्या है, सेलो पार्ट है, उतला हिस्सा है और महाद्वीप से जुड़ा है, बिल्कुल सही बात है। इसकी डेप्थ है 200 मीटर तक होती है, बिल्कुल सही है। Sediment from land are also found, बिल्कुल सेडिमेंट यहीं आके जमा हो जाते हैं क्योंकि लैंड से जुड़ा हुआ है। और इसका स्लोप है वो दो से पाँच डिग्री के बीच में होता है, तो इसका स्लोप होता है एक से तीन डिग्री के बीच में, दो से पाँच नहीं होता है, तो यह गलत है एक सौ पैंतीसवें का डी। अगला सवाल है एक सौ छत्तीसवां, who was the first geographer geographer to elaborate radical geography. नाम है रेडिकल Geography, हिंदी में तो ट्रांसलेट मौलिक भूगोल कर दिया है, बिल्कुल कुछ पता ही नहीं चल रहा है। तो रेडिकल Geography है वो है जे रिचर्ड पीट है, उस पर डिटेल एलाबोरेशन दिया था। राइट आंसर हो गया ए। अगला सवाल है एक सौ सैंतीसवां, एक सौ सैंतीसवें में पूछा गया है कि which wind belt is also called Hadley cell. तो हेडले सेल है जो ट्रेड विंड वाला बेल्ट है वो हेडले कहलाता है, और फिर जो पछुआ पवनों वाला होता है वो फेरल वाला सेल कहलाता है, और उसके बाद में जो ईस्टर्ली पोलर ईस्टर्ली होद वाला जो बेल्ट है वो क्या कहलाता है, वो कहलाता है ध्रुवीय सेल, पोलर सेल। तो एक सौ सैंतीसवें का राइट आंसर हो गया बी। एक सौ अड़तीसवां, एक सौ अड़तीसवें में पूछा गया है कि कॉन्टिनेंटल ड्रिफ्ट हाइपोथेसिस के रिगार्डिंग पहला आइडिया किसने दिया था? तो पहला आइडिया दिया था एंटोनियो स्नाइडर ने 1858 में, उसके बाद में टेलर ने उन्नीस सौ नौ नौ में आइडिया दिया था, फिर वैगनर ने 1912 में दिया था। तो होम्स ने संवहनीय धाराओं की बात की थी, राइट आंसर हो गया बी। अगला सवाल है एक सौ उनचालीसवां, इसमें क्या रिवर दी हुई है और प्लेस ऑफ ओरिजिन दिया हुआ है, तो कौन सा इनकरेक्ट पेयर है वो फाइंड आउट करना है। तो ब्रह्मपुत्र मानसरोवर के पास से निकलती है, इंडस है वो वेस्टर्न घाट से नहीं निकलती है, वो भी मानसरोवर के पास से निकलती है। और तीसरा है भागीरथी गोमुख ग्लेशियर से निकलती है, बिल्कुल निकलती है। नर्मदा है वो अमरकंटक मैकाल की पहाड़ियों से निकलती है, निकलती है। तो इंडस है वेस्टर्न घाट, ये गलत जोड़ा है, तो राइट आंसर हो गया बी। अगला सवाल है एक सौ चालीसवां, एक सौ चालीसवें में रीजनल डेवलपमेंट की थ्योरियाँ फिर से सवाल पूछा गया है, तो इसका वीडियो है जो लिंक दिया गया है वीडियो का, उसमें डिटेल आप देख सकते हो। तो इसमें principle of state resource and economic growth was given by, तो स्टेजेज ऑफ इकोनॉमिक ग्रोथ दिए थे, वो दिए थे रोस्तोव ने। तो इस हिसाब से हमारा राइट आंसर हो गया W W Rostow and Smith, एक सौ चालीसवें का ए। अगला सवाल है एक सौ इकतालीसवां, एक सौ इकतालीसवें में पूछा गया है कि धन आय शहरी आबादी सामान्य आबादी में असमानता का वितरण दिखाना है, अनइक्वल डिस्ट्रीब्यूशन दिखाना है। तो अनइक्वल डिस्ट्रीब्यूशन के लिए हम दो चीज़ें यूज़ करते हैं, एक तो गिनी कोएफिशिएंट और लॉरेंज कर्व। अब अनइक्वल डिस्ट्रीब्यूशन के लिए कौन सा कर्व यूज करना है, नाम ही कर्व लिख दिया, तो इनमें से भी अब क्या हो जाएगा, लॉरेंज कर्व। राइट आंसर हो गया एक, एक सौ इकतालीसवें का सी।
अगला सवाल है एक सौ बयालीसवां, एक सौ बयालीस में पूछा गया तो community development programme was initiated primarily. तो कम्युनिटी डेवलपमेंट प्रोग्राम मेनली जो इनिशिएटेड किया गया था वो ग्रामीण इलाकों के लिए किया गया था। तो इसमें से जो चार ऑप्शन देखें तो ग्रामीण इलाकों की बात की गई है। चौथे में increase the levels of overall development of the villages through self help, right answer हो गया डी। अगला सवाल है एक सौ तियालीसवां, एक सौ तियालीसवें में पूछा गया सोशियो इकोनॉमिक मॉडल्स बुक है वो किसने लिखी थी? तो सोशियो इकोनॉमिक मॉडल्स जो किताब है वो लिखी थी हैगेट एंड चौरले ने, राइट आंसर हो गया डी। अगला सवाल एक सौ चौवालीसवां, एक सौ चौवालीस में पूछा गया आठवीं अनुसूची में कितनी भाषाओं को भारतीय संविधान में मान्यता दी गई है? तो बाईस भाषाओं को मान्यता दी गई है। एक सौ चौवालीसवें का हो गया सी। अगला सवाल है एक सौ पैंतालीसवां, एक सौ पैंतालीसवें में पूछा गया है इंडियन रेसेज है जो भारतीय जातियों का वर्गीकरण है वो किस ऑथर ने किया? तो वो किया है सर हर्बर्ट रिजले ने। एक सौ पैंतालीसवें का हो गया सी। अगला सवाल है एक सौ छियालीसवां, एक सौ छियालीसवें में भील ट्राइब मेनली कहाँ फाउंड मतलब कहाँ पाई जाती है? तो भील प्रजाति है वो गुजरात, महाराष्ट्र, मध्य प्रदेश और राजस्थान में पाई जाती है। और भील जो जनजाति है वो इसके लिए भील प्रदेश की भी डिमांड करती है कि हमारे लिए एक नया राज्य बनाया जाए। एक सौ छियालीसवें में बी। एक सौ सैंतालीसवें में पूछा गया है भू राजनीति विचारधारा जियोपॉलिटिक्स आइडियोलॉजी के फादर कौन है? तो जियोपॉलिटिक्स वर्ड तो दिया था जलेन ने, पर जियोपॉलिटिक्स विचारधारा के जो फादर है वो है कार्ल होसोफर। राइट आंसर हो गया ए। अगला सवाल है एक सौ अड़तालीसवां, एक सौ अड़तालीसवें में पूछा गया है कौन सा ग्राफ है जिसमें मीन मंथली टेम्परेचर प्लॉट किया जाता है मंथली रेनफॉल से? तो इसमें हीदर ग्राफ में ये प्लॉट किया जाता है, एक तरफ मंथली टेम्परेचर होता है मीन मंथली टेम्परेचर और दूसरी तरफ मंथली रेनफॉल होता है। अगला सवाल है आर पी मिश्रा ने इंडिया को कितने मेजर और मीडियम प्लानिंग रीजन में बांटा है? तो तेरह बड़े और पैंतीस छोटे में बांटा है। इसका राइट आंसर हो गया सी। अगला सवाल है एक सौ पचासवां, लेपिली क्या होते हैं? तो लेपिली जब वॉल्केनिक इरप्शन होता है तो वॉल्केनो से छोटे छोटे ऐसे फ्रेगमेंट, छोटे बड़े ऐसे फ्रेगमेंट है वो बाहर ऐसे पत्थर की तरह उछल के गिरते हैं, उनको बोलते हैं लेपिली। एक सौ पचासवें का हो गया सी। आ, हमारा वीडियो आपको कैसा लगा आ, इसके लिए आप कमेंट के माध्यम से हमें फीडबैक दे सकते हैं। साथ ही वीडियो को लाइक करें, वीडियो को अधिक से अधिक शेयर करें ताकि मैं और ज़्यादा से ज़्यादा कंटेंट आपके सामने पेश कर सकूं। और साथ ही चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you, thank you very much, thank you.